इस बार के लोकसभा चुनाव में मायावती को तगड़ा झटका लगा। यूपी के अंदर एक सीट भी नहीं मिली। वोट बैंक में भी बड़ा सेंध लगा। चंद्रशेखर जैसे युवा और नए चेहरे चुनाव जीत गए और वो भी नगीना सीट से। ये वो सीट है जहां से मायावती ने अपना पहला चुनाव लड़ा था, लेकिन मायावती ना तो नगीना बचा पाई और ना ही यूपी के अंदर कोई भी सीट जीत पाई। तो मायावती के इन हार के पीछे कई वजहें हैं और राजनीतिक जानकारों का मानना है कि उन वजहों में से एक बड़ी वजह यह है कि भतीजे Akash Anand को चुनाव के बीच में नेशनल कोऑर्डिनेटर के पद से हटाना। Akash Anand को जब जिम्मेदारी मिली तब उनके प्रचार अभियान को आपने देखा होगा। ग्राउंड पर उतरकर वो भाजपा को जमकर घेर रहे थे, खूब हमला बोल रहे थे।
यहाँ की भाजपा सरकार ने आपको हमेशा से दबाने का काम किया, अंदर से खोखला करने का काम किया है। पर एक तरफ भाजपा और कांग्रेस लोग हैं ये जो गुलाम बनाना चाहते हैं, दूसरी तरफ बसपा और इनेलो की गठबंधन की सरकार है जो आपके बच्चों को पढ़ा लिखा कर उनको काबिल बनाना चाहती है। तो साथियों, इन्हीं कुछ जरूरी बातों के साथ आप सभी लोगों से मेरी व खासकर आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी की भी यही विशेष अपील है कि इस विधानसभा चुनाव में आप सभी लोग हर मोर्चे पर सावधान रहें। आपका वोट बहुत कीमती है। आप।
आकाश का चुनावी अभियान असरदार था, लोग जुड़ रहे थे, मीडिया कवरेज भी मिल रहा था, लेकिन तभी मायावती ने एक बड़ी गलती कर दी जिससे अखिलेश यादव के लगाए आरोपों पर लोग यकीन करने लगे। दरअसल अखिलेश यादव ने ये बात शुरू से वो कहते आ रहे थे कि मायावती भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है, और जब मायावती ने भाजपा पर हमला बोलने वाले आकाश से बड़ी जिम्मेदारी छीन ली तब लोगों को अखिलेश यादव के आरोपों पर विश्वास होने लगा। Akash Anand जो युवा थे, जनता के बीच थे, उनसे जिम्मेदारी छीनने के बाद दलित जिस युवा नेतृत्व की आश में थे उन्हें झटका लगा और मायावती के वोट बैंक का एक बड़ा हिस्सा टूटकर सपा और कांग्रेस वाले गठबंधन के पाले में चला गया। तो यही वजह रही कि शायद ही कोई ऐसी सीट होगी जहां मायावती के उम्मीदवार दूसरे नंबर पर या तीसरे नंबर पर होंगे। बहरहाल आप इस पर क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट कर बताइए और देखते रहिए ABPLIVE.